अस्सलाम वालेकुम Instrument Solution चैनल से मैं हूँ तुहिन। तो मेरा लास्ट जो वीडियो पार्ट वन वो अपलोड करने के बाद मेरे पास बहुत सारा रिक्वेस्ट आया था पार्ट टू मीन्स मेरा सेकेंड इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चन पूछा था और इसका आंसर क्या है, ये लेके भी एक वीडियो अपलोड करने के लिए। तो आज का वीडियो में हमारा सेकेंड इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चन पूछा था और इसका आंसर क्या है, यही आपको अच्छे से समझा देंगे। और इसका पहले एक चीज़ आपको बता दे रहा हूँ, देखिए मेरा जो दोनों इंटरव्यू था फर्स्ट और सेकंड, ये दोनों इंटरव्यू का क्वेश्चन ऑलमोस्ट 50% सेम ही था। तो अभी आज सेकंड इंटरव्यू में क्या क्या पूछा था वो लेके आपके साथ डिस्कस करेंगे। और अभी तक हमारा जो इंटरव्यू का पार्ट वन का वीडियो ये आप लोग नहीं देखा तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहिए तो वो वाला भी एक बार देख सकते हैं। तो चलिए हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो पहले मेरे को पूछा था लूप टेस्ट क्या है और ये कैसे लूप टेस्ट करना पड़ता है। तो देखिए इसका जो आंसर था, लूप टेस्ट एक प्री कमीशनिंग एक्टिविटी होता है, मतलब इसको कमीशनिंग का पहले ही करना पड़ता है। मतलब इंस्ट्रूमेंट या फील्ड डिवाइस को ऑपरेशन करने का पहले इसका वायरिंग प्रॉपरली हुआ कि नहीं, देन इसका वायर कहाँ पे अर्थ हुआ कि नहीं और इसका वायर कहाँ पे ब्रेक हुआ कि नहीं, ये हमारा लूप चेक करने के बाद ही पता चलता है। और ये लूप टेस्ट दो टाइप का रहता है, एक है कोल्ड लूप टेस्ट और एक है हॉट लूप टेस्ट। जो कोल्ड लूप टेस्ट है ये हम लोग को ऑफलाइन पे करना पड़ेगा और हॉट लूप टेस्ट ऑनलाइन पे करना पड़ेगा। मतलब विदाउट पावर दे के हम लोग को कोल्ड लूप टेस्ट करना पड़ेगा और डिवाइस को पावर देने के बाद हॉट लूप टेस्ट करना पड़ेगा। कोल्ड लूप टेस्ट मीन्स हमारा फील्ड डिवाइस में जो केबल कनेक्ट होता है, ये केबल का कंटिन्यूटी सही मिल रहा है कि नहीं, मतलब प्रॉपरली ड्राइंग का हिसाब से कनेक्शन हुआ कि नहीं, ये चेक करना पड़ता है। मान लीजिए हमारा फील्ड में एक ट्रांसमीटर लगा है, ये ट्रांसमीटर का केबल आ रहा है एक फील्ड जेबी से और ये फील्ड जेबी से केबल आ रहा है हमारा मार्शलिंग कैबिनेट से। तो पहले हम लोग को इंस्ट्रूमेंट का केबल निकाल के ड्राइंग का हिसाब से हमारा फील्ड इंस्ट्रूमेंट टू जेबी इसका केबल का क्वांटिटी चेक करना पड़ेगा। देन चेक करने के बाद इसका क्वांटिटी प्रॉपरली मिल जाएगा तो फिर हमारा जेबी टू मार्शलिंग कैबिनेट का जो केबल ये इसका क्वांटिटी चेक करना पड़ेगा। देन इसका क्वांटिटी भी मिल जाएगा तो फिर हमारा field instrument to marshalling cabinet तक चेक करना पड़ेगा क्वांटिटी। अगर ये प्रॉपरली मिल जाएगा तो फिर हमारा कोल्ड लूप टेस्ट ओके है। अभी हॉट लूप टेस्ट करना पड़ेगा। ये हॉट लूप टेस्ट करने के लिए पहले हम लोग को हमारा मार्शलिंग कैबिनेट में फील्ड डिवाइस का फ्यूज़ लगा रहेगा, ये फ्यूज़ को क्लोज करना पड़ेगा। फ्यूज़ को क्लोज करने के बाद 24 वोल्ट डीसी पावर हमारा ट्रांसमीटर में आएगा, देन हमारा ट्रांसमीटर ऑन हो जाएगा। अभी चाहिए एक Hart Communicator. ये Hart Communicator को हमारा फील्ड डिवाइस मीन्स ट्रांसमीटर के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। देन अभी हमारा ट्रांसमीटर का रेंज यूनिट ये प्रॉपरली चेक करना पड़ेगा। मान लीजिए हमारा ट्रांसमीटर का रेंज है जीरो टू हंड्रेड बार, मतलब एल आर वी और U R V, same range D C S पे है कि नहीं ये चेक करना पड़ेगा। देन चेक करने के बाद अभी सिमुलेट में जाके four milliamps, then eight milliamps, then twelve milliamps, then sixteen milliamps, then twenty milliamps दे के हम लोग को चेक करना पड़ेगा। मतलब हम लोग फील्ड से जो इनपुट दे रहा हो ये हमारा डीसीएस तक सही से जा रहा है कि नहीं। अगर ये सही से हमारा जो इनपुट है ये हमारा डीसीएस में जा रहा है तो हमारा हॉट लूप चेक बराबर कंप्लीट हो गया। तो यही है लूप टेस्ट। अभी मेरे को पूछा था ट्रांसमीटर को लाइन अप कैसे करेगा, तो इसका जो आंसर था वो है ट्रांसमीटर को लाइन अप करने का पहले ये ट्रांसमीटर का लूप टेस्ट सही से हुआ कि नहीं वो एक बार चेक करना पड़ेगा। अगर इसका लूप टेस्ट हुआ तो हम लोग इसको लाइन पे ले सकता हूँ। मान लीजिए एक प्रेशर ट्रांसमीटर को हम लोग अभी लाइन अप करेंगे, तो इसके लिए हमारा ट्रांसमीटर का साथ मैनिफोल्ड रहेगा और ये मैनिफोल्ड के साथ एक आइसोलेशन वाल्व रहेगा और एक वेंट वाल्व रहेगा। ये दोनों पहले क्लोज है कि नहीं ये चेक करना पड़ेगा। अगर क्लोज नहीं है तो ये दोनों को सही से क्लोज करना पड़ेगा। अभी मैकेनिकल का जो पाइपलाइन, ये पाइपलाइन से इम्पल्स ट्यूब का थ्रू होके हमारा ट्रांसमीटर तक लाइन आएगा, मतलब ट्यूब आएगा। ये इम्पल्स ट्यूब का पहले एक आइसोलेशन वाल्व रहेगा, मेन आइसोलेशन वाल्व। ये वाल्व को पहले ओपन करना पड़ेगा। देन ओपन करने के बाद हमारा जो लाइन का स्टीम हो क्या वाटर हो ये हमारा ये ट्यूब तक आ जाएगा। अभी नीचे जो एक ड्रेन लाइन आप देख रहे हैं ये ड्रेन वाल्व है। ये ड्रेन वाल्व को ओपन करना पड़ेगा। ओपन करने के बाद हमारा लाइन में जितना कचरा रहेगा ये पानी के साथ वो निकल जाएगा। अभी ड्रेन वाल्व को क्लोज करना पड़ेगा और हमारा ये मैनिफोल्ड के साथ दो वाल्व है, नीचे वाला हमारा मेन आइसोलेशन वाल्व रहेगा और ऊपर वाला हमारा वेंट वाल्व रहेगा। अभी आइसोलेशन वाल्व को थोड़ा ओपन करना पड़ेगा, देन वेंट वाल्व को ओपन करना पड़ेगा, देन हमारा मैनिफोल्ड से भी थोड़ा वेंट वेंटिंग हो जाएगा। अभी वेंट वाल्व को क्लोज करना पड़ेगा और आइसोलेशन वाल्व को फुल ओपन करना पड़ेगा। फिर ये लाइन पे कितना प्रेशर है ये एक्यूरेटली हमारा ट्रांसमीटर में शो करेगा और इसका जो वैल्यू ये भी डीसीएस में चला जाएगा। तो ये हो गया ट्रांसमीटर का लाइन अप। तो अभी मेरे को पूछा था कंट्रोल वाल्व कितना टाइप का रहता है, तो इसका जो आंसर है ये है कंट्रोल वाल्व चार टाइप का रहता है। एक है flow control valve, pressure control valve, level control valve और टेम्परेचर कंट्रोल वाल्व। मतलब लाइन का फ्लो कंट्रोल करेगा तो इसके लिए फ्लो कंट्रोल वाल्व यूज़ करना पड़ेगा। देन लाइन का प्रेशर को कंट्रोल करेगा, इसके लिए प्रेशर कंट्रोल वाल्व यूज़ करना पड़ेगा। और लाइन का टेम्परेचर को कंट्रोल करेगा तो इसके लिए टेम्परेचर कंट्रोल वाल्व यूज़ करना पड़ेगा। तो आज का वीडियो इधर ही फिनिश कर रहा हूँ, नहीं तो ये वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा। और नेक्स्ट में ये इंटरव्यू का क्वेश्चन और आंसर लेके और एक वीडियो अपलोड करेंगे। तो ठीक है, मेरा लगता है आज का वीडियो में interview board में क्या क्या क्वेश्चन पूछता है और इसका आंसर क्या है ये आपको अच्छे से समझा दिया। तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक देके मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को जरूर ऑन कर दीजिए। फिर मेरा नेक्स्ट वीडियो वो भी आपको मिल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद।